हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे street style pav bhaji, जिसको बच्चे और बड़े सबको बहुत ही पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। pav bhaji बनाने के लिए मैं इधर प्रेशर कुकर में दो चम्मच तेल डाल दिया हूँ। तेल गर्म होने के बाद अब हम उसमें कुछ सब्जी डालेंगे, जिसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, जिसमें लिया हूँ एक कप फूल गोभी और तीन midium size के आलू और आधा शिमला मिर्च को ऐसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और एक गाजर लिया हूँ। मैं इधर आधा beetroot को कद्दूकस कर लिया है, इससे बहुत ही जल्दी beetroot कुक हो जाएगा और pav bhaji में बहुत बढ़िया कलर आएगा। और एक कप मैं इधर green mater लिया हूँ। सारे सब्जी में एक चम्मच नमक और एक चम्मच pav bhaji का masala डाल के उसको हमें तेल में एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि सब्जी का जो कच्चा फ्लेवर है वो चला जाए।
सब्जी इधर अच्छे से भुन चुका है। अब हम सब्जी को बॉईल करेंगे तो उसमें दो कप पानी डाल देंगे। ध्यान रहे सब्जी में ज़्यादा पानी नहीं देंगे क्योंकि सब्जी से भी पानी निकलेगा। मैंने दो कप पानी डाल के प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर लिया। अब हमें उसको मीडियम फ्लेम पे चार सीटी लगाएंगे। प्रेशर कुकर में चार सीटी आ चुका है। अब हम उसको रख देंगे एक साइड पे। दूसरी तरफ एक कढ़ाई लिया हूँ। कढ़ाई में डाली हूँ दो चम्मच तेल और दो चम्मच butter. pav bhaji में butter का क्वांटिटी जो है थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तभी pav bhaji अच्छा लगता है। इधर butter गर्म हो चुका है। अब हम उसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा। जीरा तड़कने के बाद अब हम डालेंगे एक बड़ा साइज़ का प्याज, जिसको मैंने फाइन चॉप कर लिया है। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे।
आप देख सकते हैं प्याज इधर अच्छे से भुन चुका है, गोल्डन ब्राउन भी हो चुका है। अब हम उसमें डाल देंगे दो midium size के टमाटर, जिसको मैंने फाइन चॉप कर लिया है। आप चाहो तो टमाटर का प्यूरी भी डाल सकते हैं। टमाटर डालने के बाद अब हम उसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक और थोड़ा सा हल्दी। टमाटर में नमक डालने से टमाटर जो है बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। आप देख सकते हैं इधर मैंने नमक और हल्दी डालने के बाद अब हम उसमें डाल देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इससे pav bhaji में बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। अब हम सारे मसालों को अच्छे से तेल में एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि टमाटर थोड़ा सा गल जाए। अब हम उसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। मैं इधर सात से आठ लहसुन की कलियां और एक इंच अदरक की टुकड़ा और दो हरी मिर्च को मिक्सी में पीस लिया है, उसका एक पेस्ट बना लिया। वो पेस्ट को हमें मसाले में डाल देंगे। अब हम ये सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही मसाला थोड़ा सा भुन जाएगा अब हम उसमें कुछ पाउडर masala डालेंगे, जिसमें लिया हूँ एक चम्मच jeera powder, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच garam masala का पाउडर। सारा पाउडर masala डालने के बाद अब हमें अच्छे से मसालों को भूनना है जब तक मसालों से तेल सेपरेट ना हो जाए। जब तक मसाला भून रहा है अब हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। प्रेशर कुकर से सारा गैस जो है रिलीज़ हो चुका है। अब हम उसको चेक कर लेते हैं सब्जी अब हमारा अच्छे से कुक हुआ है कि नहीं। आप देख सकते हैं सब्जी भी इधर बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है।
इधर pav bhaji का मसाला भी बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं मसाला बहुत ही अच्छे से भुन चुका है, उसका ऑयल जो है सेपरेट हो चुका है और बहुत ही बढ़िया कलर आया है। अब हम बॉईल किया हुआ सब्जी को उसमें डाल देंगे। सारे सब्जी डालने के बाद थोड़ा सा पानी डाल के सब्जी को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऊपर से अब हम डालेंगे डेढ़ चम्मच pav bhaji का मसाला। आप कोई भी ब्रांड का pav bhaji masala डाल सकते हैं। pav bhaji का मसाला डालने के बाद अब हमें सब्जी को दो से तीन मिनट तक कुक करना है ताकि मसाला का जो फ्लेवर है वो सब्जी में आ जाएगा। इधर देख सकते हैं सब्जी इधर अच्छे से कुक हो गया है। अब हमें एक मैशर से सारे सब्जियों को मैश करना है। अब हमें सब्जियों को अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि सब्जियों का जो टुकड़ा है वो दिखना नहीं चाहिए। आप देख सकते हैं मैंने इधर सब्जियों को अच्छे से मैश कर लिया है। ये भाजी मैश करने के बाद थोड़ा सा थिक हो गया है। उसमें अब हम थोड़ा एक कप के करीब पानी डाल के उसको एक दो मिनट और बॉईल कर लेंगे ताकि सब्जी जो है वो थोड़ा सा पतला हो जाए। ध्यान रहे भाजी को ज़्यादा थिक नहीं रखना है, उसको थोड़ा सा पतला ही रखना है ताकि जब हम पाव को डिप करेंगे तो वो खाने के टाइम ड्राई नहीं लगेगा।
ऊपर से अब हम डाल देंगे खूब सारा धनिया पत्ता और एक चम्मच बटर डाल के अच्छे से भाजी को मिक्स कर लेंगे। अब हमारा स्ट्रीट स्टाइल भाजी बन के रेडी हो गया है। अब हम पाव को सेक लेते हैं। मैं इधर दो पाव को ऐसे बीच में से कट करके एक साइड में रख दूँगी। पाव को थोड़ा सा फ्लेवरफुल बनाने के लिए रोड साइड में जिस तरह से सर्व करते हैं, इसको अब हम घर पे भी उसी तरह से सेक के सर्व करेंगे।
मैं इधर तवे को गर्म होने के लिए रख दिया था। गर्म तवे में अब हम डाल देंगे एक चम्मच बटर और थोड़ा सा धनिया पत्ता। अब हम उसमें डाल देंगे जो भाजी बना के रखे थे उसमें से एक चम्मच डाल देंगे और आधा चम्मच pav bhaji का मसाला डाल देंगे। सारे मसालों को बटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो पाव हमने काट के रखे थे उसको अब हम वो मसाले में लगा देंगे। दोनों तरफ से अच्छे से लगा के उसको हम अलटते पलटते हुए सेक लेंगे। अब हमारा street style pav bhaji बन के रेडी हो गया है। अब हम उसके प्लेटिंग कर लेते हैं। इधर मैंने एक प्लेट में रख दिया दो पाव और साइड में रख दिया थोड़ा सा कटा हुआ प्याज और आधा नींबू। गर्मा गर्म भाजी को अब हम सर्व कर लेंगे और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा बटर। आपको कैसी लगी आज की रेसिपी आप मुझे कमेंट करके बताइए। अच्छा लगे तो घर में भी बना के एंजॉय कीजिए और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए।